जी अवाद आ रही है आच चलने ग्रेट यारी किसी जरी में वह पूछता था कि हाओ यू फिल अबाउट यू प्रप्रेशन फर दीग लैंट जी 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 अली अलीशा फिदा हमदान निम्रा सदफ सदफ के ख्याल में तियारी ठीक जा रही है और बाकी लोग जों से हैं निम्रा हमदान फिदा अलीशा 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 उतियारी विगारे शुरू भी की हुई है सेपर्स की माइक्रो एकनामिक समरा बिल्कुल कम्प्लीर हो चुका हुई है अच्छी जा रही है अच्छी जा रही है अच्छी जा रही है हमदान का है ठीक ही जा रही है और निम्रा स्टार्ट कर दी है चलें निम्रा ने भी स्टार्ट कर दी है चूंकि अब हमारे पास टाइम ठोड़ा था अब शार्ट होना शुरू हो गया हमने अलहमदुल्लाइब जो हमारी डिसकेशन थी रेलेटिंग टू माइक्रो एकनामिक्स और मैक्रो को भी स्टार्ट कर दिया हो तो वो तो कंप्रीट है तो माइक्रो वाले अलिमेंट्स जो हैं पास्ट पेपर्स में उनको आपने जरूर देखना शुरू करना है जो हमारे क्वेस्टन बेंक है उसके अंदर जो चीज़ें उनको भी आपने देखना है और उनको स्टड़ी करना शुरू करें जो क्वेस्टन्स हैं उनक्वेस्टन् करें आपके जो हमारी शूर प्रप्रिशन है वो सिही जाए एक होता है हमारा कॉंसेल को डिसक्स करना क्राइश सकते हैं जी इंवेस्मीन्ट क्या होती है आपकी गुस्ट्रफ्चन क्या होती है अपने देखा होगा कोई हमारे कॉंसेप्ट को बहुत ज़्यादा मुश्किल वाले यह कोई राकिट साइंस वाली बात नहीं है हम जहां पर मेरी डिसकेशन कोशिश भी होती है कि मैं उसको आम अलफाज में आम जबान के अंदर सिंपल सादा एक्जेम्पल के साथ कुछ समझाने की कोशिश करो तो वो कोई बहुत ज़्यादा मुश्किल कॉंसेप्ट नहीं है लेकिन उनको एक्स्प्लेन करना एस पर दी रिक्वार्मेंट्स आप दी एक्जैमिनर उसकी प्रेक्टिस करनी हमें जुरूरी है वो अगर हम एक्जैमिनर की रिक्वार्मेंट्स को समझेंगे नहीं एक्जैमिनर का व्यू पॉइंट्स समझेंगे नहीं एक्जैमिनर की एक्स्पेक्टेशन नहीं समझेंगे तो हम पेपर में उस तरीके से परफॉाम नहीं कर सकेंगे जिस तरी कि शायद हमारे कॉंसेप्स भी होंगे फिर भी तो इसलीए हमें लाजमी और मलूम अपने पेपर के एक्जैमिनर को respect देनी है पेपर के एक्जैमिनर की जो demand है उस demand को हमें पूरा करना है और इस पेपर के अंदर तो स्पेशली जो हमारा एकनॉमिक्स का सब्जेक्ट है इसमें आप का पेपर पास करना बहुत असान है क्यों असान है क्योंकि इसमें कॉंसेट्स सारे वो जेनल कॉंसेट्स की डिसकेशन है जो हम डे टुडे कॉंसेट्स देखते हैं उन सब को अंडरिस्टैंड नहीं कर पाते हैं उस तरीके के साथ उस तरीके साथ एक्षिलें नहीं कर पाते हैं हमारी एड़ के सारी बाते हैं कोई हमने accounting की बात नहीं करनी के जी कि defer tax की कभी हमारी व्रूरत नहीं पड़ी होगी defer tax की कोई हमने accounting के अंदर हमने post retirement benefits की बात नहीं करें शायद हमें day to day life में उसकी शायद जरूरत नहीं पड़ी होगी लेकिन एकनॉमिक्स में जो भी चीज हम पढ़ रहे हैं इसको हम डे टू डे लाइफ के अंदर अपने इर्द गिर्द महौल के अंदर अपने इर्द गिर्द एकनॉमिक एक्टिविटी करते हुए हम इसको अब्सर्व करते हैं अब्सर्वेशन देर हम कंदंशन की बात की कंदंशन हमें पता है कि यार अचा हां ये तो सर्जो बातें कर रहे हैं इसी तरह सही है कुछ अटॉनमस कंदंशन होती है हमें इंकम हो या ना हो वो हमें करनी करनी है चाहे हमें उसको लिए लोगों से करदा लेना पड़े चाहे उसके लिए हमारी परानी सेविंग्स को यूज़ करना पड़े बट फार इसेक अफ सर्वाइवल वी नीड़ तू मेक दो एक्सपेंडिशर तो अटॉनमस कंदंशन हमें पता है हम अपनी डी टू डी लाइफ के अंदर भी देख लेत और इसी तरीके के साथ फिर इंकम से रिलेटेड था है इंडूज्ट कंदंशन हम आप उसको एकनामिक टर्मिनालोजी यूज़ कर रहे हैं वो concepts हमारे वही हैं जो के हम इर्दगिर्द देखते हैं उनको narrate करने के लिए हमने economic terminology स्यूस करने हैं ऐसा ही है ना कोई हमने कोई आज तक कोई निया concept economics में नहीं पढ़ा होगा economics में जो भी concept पढ़ा है वो वही है जो के आप लोग इर्दगिर्द observe कर रहे हैं मैं यहाँ पर आके कोई आपको नहीं मातनी सिखा रहा हुता है मैं सिर्फ वो जो आपकी इर्दगिर्द के महोल के अंदर observations हैं उनको एक तो observe करने का फुड़ा सा investigate करता हूँ कि यार observe कर ले और दूसरा उनको economics की terms के अंदर explain करने का हम तरीका देख लेते हैं अच्छा यह जो बात थी demand and supply उसको demand and supply की बात में करो किसी की price product की उपर चलीगी नीचे चलीगी उसको explain करने के लिए ये तरीका इस्माल कर लो तो आपके examiner की requirement बुरी हो जाएगी terminology यूज़ कर रहे हैं economic concepts यूज़ कर रहे हैं nothing else बाकी हमारी जो basic knowledge है basic concepts है वो वही हैं जो के सारे के सारे हमारे routine में हम observe कर रहे होते हैं ठीक है जी तो इस examiner का एक जो concept मैं चाह रहा था कि आप हम थोड़ा सा अपनी examination वाली साइट को भी इतरा focus करें इस examiner का examination के अंदर दो चीज़ें करता है वो कहता है section A और section B दो section बनाता है A and section B पेपर को दो इसों में तक्सीम करता है section A and section B section A में वो आपसे discuss करता है आपसे question पूछता है micro economics के micro economics के जितने भी question उसने पूछने हैं वो section A में पूछता है और दूसरी चीज़ जो section A में पूछता है वो आपसे mcqs mcqs के अंदर आपके दोनों micro और macro के दोनों के mcqs वो section A के अंदर ही पूछता है section A के अंदर आपको कोई वो गुंजाइश नहीं देता कोई आपको चांस नहीं देता के जी के आप इस question को छोड़ने इसको ना छोड़े all questions are necessary, जरूरी हैं उनको attempt करना वहाँ पर choice नहीं है and section B में वो case को discuss करता है section B में सिर्फ और सिर्फ वो macro को discuss करता है macro के जो से questions पूछने रहते हैं वो section B के अंदर पूछता है around अगर हम इसकी division देखें तो तकरीबन कोई 60% के करीब वो section A में question करता है और 40% के करीब वो section B के अंदर question के numbers allocate करता है और section B के अंदर एक और काम करता है यहाँ पर आपको वो choice भी देता है choice देता है कि आपके पास for example चार question चार में से तीन कर लें पांच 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 में से तीन कर लें वो इसमें आपको choice की भी option देता है clear है जिए इसी वज़ा से section B के अंदर जब हम macro पढ़ते हैं तो हमारे पास concept भी हमने build करना है और concept क्यों build करना है क्योंके for example केंगे जी के हम will definitely going to hurt you आप के पास यहां पे तो option मजूद देता है लेकिन यहां पे नहीं देता है यहां पे जो उसने question पीछा जो आपको MCQ पूछा वो आपने MCQ reply करना ही करना है वो नंबर आपके दो नंबर का एक MCQ होता है वो यहां एक नंबर का वो एक नंबर का एक MCQ होता है बीस के क्रीब MCQ पूछता है वो पेपर में तो वो MCQ बीस में से अगर एक या दो या तीन इसने से चले के तो आपके नंबर वहां ते जा सकते तो इस डी ए वी नीड टू बी किर्फुल वाइल चूजिंग टू स्टेड़ी केर्फुल होने जूरूर साथ बेतर यह है कि हम स्टेड़ी की बात ना करें कॉंसेंट्रेट करें आउ दी टॉपिक्स और उनके कॉंसेप्ट्स कम ज़रूर बिल्ट कर लें हाँ हम फोकस कर सकते हैं इसी एरिया के उपर हम ज्यादा फोकस कर लें किसी पर कम कर लें जैसे अभी चैप्टर 11 आएगा हमारा मैक्रो के अंदर चैप्टर 11 आएगा मनी के हमारे से बात होगी उसके अंदर इंफ्लेशन और अनिंप्लाइमेंट की बात होगी इंपॉर्ट वर्य इंपॉर्टंट इस जहां थे हमने जो कंदम्शन परही ह back कंदम्शन के तापिक परे कि vestig नजमी चैप्टर 11 में से तो लाजमी वह क्वेस्जन्स जरूर पूछता इंफ्लेशन को मनी को तृट हमारे तो आज की दिन मैंने सुचा कि क्लास का थोड़ा सा हमारा अली, अली, शाफिजा, हम्दान, निम्रा, सद्द, ये हमारा थोड़ा सा इंटरेस्ट लूज ओता जा रहा है तो हम class में interest को बरकरार रखें, class में macro को ये ना समझाएं कि हम selective study कर लेंगे और जान चुट जाएगी, interest को बरकरार रखें, class में दरूर आए, concepts जो discuss हो रहे हैं यहां पे, यह important concepts हैं, आपको वैसे अगर आप autonomous consumption या induced consumption की बात करेंगे, शायद आपको इतनी असानी से समझ ना सक के, खुद पढ़के, आ सकता हैं, लेकिन असानी से चाहिए ना है, और जो आपको इस level पे teaching की help available होती है, उसे इसी purpose के लिए होती है, ताकि आपका एक तो time बच्चत हो जाए, दूसरा आप जब किताब से पढ़ते हैं, तो आपकी अपनी interpretation होती है, वो दुरूस्त हो सकती ह यहां गलत हो सकती है, लेकिन जो examiner के साथ पढ़ पढ़के और पिछले को तीन, चार, पांच, छे attempt से पढ़ा पढ़ा के, जो एक teacher की interpretation बन जाती है, वो आपके ज्यादा clarity दे देगी और correct हो की, सो इसलिए, keep your interest in the classes, classes को छोड़िएगा मत, classes को attempt पढ़िएगा जरूर, classes दिको में आईएगा जरूर, ताकि आपके concepts जो भी बन सकते हैं, वो जरूर बने, और उसमें correct concepts बने, गल्थ concept सामना बना ले, ठीक है जी, यह मेरा आज की दिन की humble submission थी, और इसमें जो चीज important है, जो हम एक element को, अभी हम इतनी discuss भी कर रहे हैं, MCQs, MCQs are important, और important क्यों हैं, कि आप अगर देखेंगे, examiner के पास, मैं economics के examiner की न, बेबसी पे थोड़ा सा, कहता हूँ कि वो बेबस है, बेबस इस sense में है, कि economics के examiner के पास, कुछ बहुत ज़्यादा different questions put करने की option ही नहीं है, वो ही जो questions हैं, जो questions, पिछले 10 attempts यां 15-20 attempts में आप देखेंगे, उनी questions को कहीं ना कहीं, वो 30-40%, 50% के करीब repeat हो ही जाते हैं, हर attempt के अंदर, वो आपको repetitions, concepts की, वो repetitions मिलती हैं, उसके पास कोई गिना चुने concepts हैं, उनी में से उसने पूछना है, important concepts हैं, वो विचारे के पास शायद ज्यादा option नहीं है, accounting के concept, वो 2, 4, 6, 8, 10, मिला के कहीं पे एक question में पूछ सकता है, लेकिन यहाँ पे examiner के पास कुछ बहुत ज्यादा variation करने की option ही नहीं है, तो इस नहाद से हमें economics में थोड़ा सा advantage है, as a student, के हम अगर पिछले को 10 attempts, 15 attempts को हम त्यारी कर लेते हैं, तो हमें पता जरूर चल जाएगा, कि what is the intention of the examiner, what are the important topics, और उन important topics को हम cover कर लें, तो हम paper को समझ सकते हैं, तो इसलिए MCQs के अंदर एक और treaty part होता है, कि MCQs में वो जो आप से question पूछता है, उसका answer आपको ढूनने के लिए थोड़ा साथ दमाग के अंदर सारे concepts clear होना जरूरी हैं, अगर concepts clear नहीं होंगे ना, तो जो options होंगी, उसमें से दो तीन options आपको लग रही हैं, लग रही होंगी कि आपकी, इसका answer हो सकता है, लेकिन वो जब concepts आपके clear होंगे तो फिर आपको, इसलिए इसकी practice दुरूरी है, MCQs की practice दुरूरी है, अपने concepts को revise करने के लिए, अपने concepts को दुरूस रखने के लिए इसकी practice दुरूरी है, MCQs की practice करनी है, हमारे पात LMS के अंदर भी different chapters के MCQs available है, वो MCQs को attempt करें, तो आपको पता चलेगा कि जी के how much have you gotten control of the concepts, ठीक है जी, LMS में MCQs available है, chapter wise MCQs available है, तो उनको आपने attempt करना है, और उनसे related भी अधर कोई question होगा, तो वो आपने class में पूछें या WhatsApp पे पूछें, जहां पे भी आपको comfortable है, आप उस question को copy करने, उसका, उसकी picture खेंचें, discuss करने, ताकि उसको हम concept अपने clear करने, clear हैं जी, आज हम थोड़ा सा discussion, मैंने का एक ही monotonous activity के पर चलना हूँ, किताब, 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 किताब को complete करवाते जा रहे हैं, तो आज मैं थोड़ा सा आपको exams का भी थोड़ा सा focus दिया, ठीक है जी? Understood? अच्छा जी, investment की बात, आज हमने करनी थी, कि investment क्या होती है, हमारे economy के अंदर investment हो रही होती है, investment हम कहते किसको हैं, पहली बात हमें यह समय नहीं है, investment हम कहते हैं, expenditure on capital goods, investment is what? Investment is the expenditure on capital goods, expenditure on capital goods, आपकी economy के अंदर, capital goods के उपर, expenditure करने की जरूरत होती है, आप capital goods कौन सी होती हैं? हमने capital को उसमें भी पढ़ा था, अपने factor of production के अंदर, तो capital goods हम own goods को कहते हैं, capital goods हम own goods को कहते हैं, जिन goods को आप मजीद income करणाने के लिए, मजीद income बनाने के लिए इस्तमाल करते हैं, ऐसी था नए, factor of production के अंदर हमने capital की बात की थी, तो capital goods are those goods which are needed for the generation of income, income generation के लिए वो जुरूरी होती हैं, और consumer goods कोंसी होती हैं? consumer goods खाया पिया, हजम किया, बस आपकी किसी need को satisfy किया, आपने कुछ, आपने खर्चा किया, consumer goods के ओपर, वो आपनी, जो अपनी ज़ुरूरत थी, उसको इस्तमाल किया और खतम किया, ऐसी का, आपने अपने लिए ठंडक हासिल करनी थी, आपने ठंडक हासिल की, आपने खाना खाना था खाया और हतम किया, खाया पिया, हदम किया, उससे आप आगे income generate नहीं करें, कोई उससे आगे मजीद activity नहीं perform करें, but the capital goods are the goods for which generate income, used to get more income. मजीद, पहले जो income है सो है, हम मजीद income असल करना चाहते हैं, तो उसके वहाँ, तो investment किसी भी economy के अंदर, investment इस लिहाद से हमें बता चला, कि important चीज़ है, कि आप अपनी कुछ ना कुछ spending capital goods के अंदर कीजिए, उससे फाइदा क्या होगा, उससे फाइदा ही होगा, कि आपकी जो national income है, उसके अंदर इदाफा होगा, आप अपनी spending को investment में करके national income में इदाफा होगा, जी अबादारी है, जी अच्छा, investment को हमने कहां के जी के autonomous investment, autonomous and induced, autonomous कोंसी है, वो ही मामला जो हमने उसके साथ किया था, कि irrespective of income, income हो या ना हो, हमें वो investment करनी ही करनी है, without reference to income, वो income हो या ना हो, हमें वो investment करनी है, without reference to income या इस रेफरेंस, without reference to income, इसका मतलब क्या है, autonomous investment, investment क्या है, capital goods के अंदर, most must होती है, अब example इसकी क्या हो सकती है, आपको अपनी roads के उपर investment करनी पड़ेगी, आपकी roads खराब हो रही है, capital goods है roads, वो consumption नहीं हो रही है, वो आप मज़ीद income करने के लिए, लेकिन road जो खराब हो रही है, उसको repair करना पड़ेगा, आपकी कोँ मशीन थी, वो खराब हो रही थी, उसको repair करना पड़ेगा, मशीन थी, पिछली मशीन, depreciate होगी, complete की complete, आपको नई मशीन उसके इंस्टाल करनी पड़ेगी, वो क्या कर रहे हैं, आप income बढ़ाने के लिए नहीं कहते हैं, आपने income को maintain रखने के लिए, आपको autonomous investment करनी पड़ेगा, और induce investment क्या है, कि income बढ़ती जाएगी और investment बढ़ती जाएगी, income के साथ linked होती है, income अगर काम होगी तो investment काम होगी, for example, हमारी national income में इतनी है ही नहीं, हम कहते हैं, यार अच्छा हमें hospitals मनाने चाहिए ज़्यादा, तो हम कहिंगे साथ, sorry, we don't have sufficient national income to cover all the population through the services of hospitals, तो हमारी national income में कमी है, इसलिए हम capital investment नहीं कर पाएंगे, क्योंके national income काम है, और कुछ जगों पे, जी, और कुछ जगों पे जहां पे हमारी national income हो या ना हो, हमें without links to our national income, we need to invest, हमें investment करनी पड़ती है, उसको हम कहते के हैं, आपकी जो autonomous investment है, autonomous, उसको हम आई नाट कहते हैं, और इसको हम इस ग्राफ के साब रिप्रिजेंट करते हैं, investment, एक टरफ आई नाट, और वो इस टारा आई नाट होगी, इर्रेक्टिव ऐप्रिजेंगा के साब भी एक टरफ एक टरफ आइनाट और बूर इसको हम इसको हम नू हम इसकुने, M M Y and that is that will be represented through investment and income this is induced investment and total investment definitely जिसना सहमने किन्न क्योंके किन्न की तरह का ही है I not plus M Y M Y और ग्राफिकल प्रेजंटेशन में ये उपर से शुरू होगा this is our income this is investment and this is our income और ये जो एरिया है this is I not autonomous investment वो जो हमें करनी ही है अच्छा जी investment किस तरह किन चीजों के उपर investment depend कर रही होती है आप किन वजुहाद की बिना पे आप investment करेंगे ये नहीं करेंगे उसमें दो फेक्टर नहीं है इन्वेस्मेंट इस बेस्ट आन टू फेक्टर्टर्ट दो वजुहाद की बिना पे होती है जी अलीशा का है कि induce का graph हमें जीरो से start करना है नहीं जी induce का हाँ जी जीरो से start होगा क्योंके ये जीरो पे जीरो investment होगी income के अपर और फिर उससे आगे चलती जाएगी induced और जो हमारी complete investment जिसको हम I not plus MY कह रहे हैं वो जीरो से उपर start होगा क्यूंके इसमें autonomous investment का element हमने अलग ले लिया अच्छा जी investment जब भी national level पे हम investment की बात करेंगे तो national level पे investment करने लिए हमें दो चीज़ों को देखना पड़ेगा एक हम कहते हैं MEC One is called MEC MEC कहा जी marginal efficiency of capital MEC and other is interest rate अब यह क्या बते हैं हमने के इसको example से देखते हैं आपके पास for example आपके पास एक लाग रुपेयर you have 100,000 रुपीज अवेलेबल विद यू एस सेविंग्स आपको उसकी दुरूरत नहीं है कोई कलनम्चन के लिए आपको इस्तमाल नहीं करना आपके पास एक्स्ट्रा पैसे पड़े हुए हैं जब एक्स्ट्रा पैसे पड़े हुए हैं तो आप क्या करेंगे कुछ मेरे जैसा अकलमंद आदमी आपके पास आएगा आके केगा सर्थ इसना करते हैं आप एक लास रुपया है इसको बैंक में रख लेते हैं बैंक विल गिव यू अन इंटरस रेट आफ और एंपल 10 परसंट और यू विल है यूर इन्वेस्ट्मेंट सेफ एंड सेक्योर विद दी गरंटी आफ दी बैंक तो आप केंगे अच्छा या दास परसंट इंटरस्ट मिल रहा वेरी गुट मैं इसर करता हूं मैं बैंक के पास ही पैसे दुखा लेगा किया है दूसरी तरफ को मेरे जैसा एक और अकलमद आतमी आएगा वो कियेगा ख़र आपके पास एक लाख रुप्या है तो इसना कीजिए मेरे पास एक प्रपोजल है एक हम फैक्ट्री बना सकते हैं वह एक लाख रुपे में फैक्ट्री बन करेंगी फार एक्ट्री प्लास्टिक की शापिंग बनाने की फैक्ट्री यह सम्थिंग लाख रुपे में की ट्रेडिंग की एक्ट्विटी हम स्टार्ट करते हैं तो एक लाख रुपे इस सफिशेंट कैपिटल पर बैट एंड यू विल बी अर्निंग रिटर्न आफ कि तो अब हमारे पास हम किसी तो कंपेर कर रहे हैं एक तरफ हम कंपेर कर रहे हैं कि बैंक में पैसे रखवा दें और उससे हम इंट्रेस्ट ले लें अब जो रिटर्म मिल रहा है इंवेटमेंट के उपर उसको हम MPC जहते हैं जो हमने प्रोजट के अंदर इंवेस्ट किया प्रोजट के अंदर काम किया उससे हमने कुछ चीरें पर्चेर की पर्चेर करते हैं सेल की सेल करके हमने उसको प्रॉफिट निकाला तो प्रॉफिट सामें पता चला कि 20% प्रॉफिट आया तो डैट इस आवर जे जो हम प्रॉजेक्ट की एवैलुएशन कर रहे हैं प्रॉजेक्ट की हम investment से जो benefits हसल कर रहे हैं को हम जो पूर्प Key का सिंपल M आप जो आप इनवेश्चमेंट्ट कर रहे हैं और सब्सक्राइब इंट्रस्टेड आप की जो इन्वेस्टमेंट है वो इन्वेस्टमेंट आप बैंक में रुखवा सकते हैं यहां आपको कैपिटल जो आपको चाहिए था इस बिजनेस के लिए वो बैंक से करदा लेना पर सकता है तो वो बैंक से करदा लें करदा अगर 20 परसंट पर मिले और आपको माडन एफिशेंसी आप कैपिटल भी 20 परसंट हो तो फिर तो आपको कोई फाइदा नहीं होगा ऐसा ही है ना तो वी आर कंपेरिंग्ट वी आर कंपैल्ड तो कंपेर दीज तो रिशों दीज टू फिगर् इधर बुई कने इंवेस्ट एंगेट इन्ट फंडी बैंक और इफ वी चैन मेंक आठ्ट अंट इसको दूसरे अंगल ते देखें के बैंक से अगर हमें इस प्रॉजेक्ट के लिए लोन लेना पड़ता तो हमें उसको पर इंट्रस्ट देना पड़ता वह जो इंट्रस्ट देना था, वो इंटरस्ट हमारी cost of capital, वो इंटरस्ट हमारे margin efficiency of capital से कम होना चाहिए, तो फिर हम इस investment के लिए त्यार होते, अगर हम उस project के लिए जो करदा लेते, उसके उपर जो इंटरस्ट देना पड़ता, वो अगर हमारी margin efficiency of capital से ज्यादा होता तो फिर हम इस investment के लिए तैयार ना होते तो interest को देखने के लिए हमारे पास दो different आइने हैं एक हम इस आइने इस एंगल से देख रहे हैं कि जी हम पैसे जाके bank के पास रखवा जें और bank से उसके पर सूध हसल कर लें और वो जो सूध है अगर हमारी margin efficiency of capital से ज्यादा है तो bank हमें अच्छा लगेगा और अगर वो सूध हमारी margin efficiency of capital से कम है तो फिर हमें project अच्छा लगेगा हम कहेंगे कि हम project के ओपर investment कर देंगे ठीक है जी आर टू basic concepts relating to the concept relating to the investment margin efficiency of capital को हम expected return भी कहते हैं this is called expected return and interest rate को हम cost of capital भी कहते हैं कास्ट अफ कैपिटल स्लेश बार्विंग हम इसको expected return भी कहते हैं margin efficiency of capital को और interest rate को cost of capital भी कहते हैं बार्विंग भी कहते हैं तो इन दोनों के हमारे पास different नाव हैं इसके इलावा और कौन से factor वोंगे जिस पर investment based करेगी कुछ other factors की हैं आपकी country के अंदर investment जैसे हम नहीं कहते हैं पाकिस्तान के अंदर हम चाहते हैं के बिरूनी investment आये बाहर से लोग आके investment करें foreign direct investment FDI का concept हम देते हैं foreign direct investment जी पाकिस्तान की foreign direct investment बढ़ गई है foreign direct investment कम हो गई है तो हम इसी चकर में पढ़े रहते हैं तो उसका क्या सिर्फ और सिर्फ margin efficiency of capital और interest जैड से relationship है नहीं उसका इनके इलावा भी कुछ factors है जिनके उपर उनका relationship है वो कौन से factor में लाइन और अगर आपका अंदर मुल्क की security सुरते हाल बेतर होगी तो लोग investment करेंगे आपके लोग भी investment करेंगे बाहर से भी लोग आएंगे अगर आपकी अपने मुल्क की सुरते हाल अच्छी नहीं होगी तो आपके लोग भी जो income कमाएंगे वो कुशिश करेंगे कि हम स्वीजर लेंड के बैंकों के लिदर जाके जम्म करवादें या दुबई में shift कर लें तो वो line order is an important factor for generating investment in your economy अगर line order दरुस नहीं है तो investment नहीं हो सकेगी and second thing is ease of doing business जो हम बार बार बात करते हैं आपका जी हम ease of doing business के scale के अंदर फलानी जगा पर चलेगे फलाने में हमारे पाकिस्तान के अंदर जो भी businessmen business करता है उसको 47 47 different taxes और departments को face करना पड़ता है 47 तो इतने taxes और इतने departments और इतनी compliance जब कोई शक्स business करने के लिए करेगा तो वो पिचारा business करेगा के यह टेक्सिस और उनकी departments के compliance के उपर ही फशा रहेगा तो इस वज़ा से भी लोग भाग जाते हैं वो investment नहीं करेंगे वो कहेंगे जी के यहां पर तो काम करना ही बड़ा मुश्कल है सेकेंड थर्द चीज़ जो important है आपकी जो cost of production है जैसे utility charges और आपके wages वो जहां पे असान होंगी कम होंगी आपकी cost of production कम होगी लोग वहां पे interested होंगे अपनी factories अपनी investment करने के लिए जैसे पार इस चाइना है चाइना आपको industry लगाते हैं वो कहते हैं कि आपको हम बीजली के अपर subsidy देंगे wages पूरी दुनिया से कम wages हमारी हैं लोग बिताशा लोग हैं इस्तमाल करें तो लोग भाग भाग के कहते हैं जैर चाइना में फेक्टी लगा देते हैं आईफोन उसने गादी के चाइना में production plant मेरा चाइना में होगा फ्लाना सैमसेंग मेरा production plant चाइना में होगा फ्लानी कंपनी बड़े बड़े ब्रैंड्स जों से हैं वो अपनी investment चाइना में जाके करते हैं क्यों करते हैं इसलिए करते हैं क्योंकि उनको पता है कि cost of production हमारी काम है वहाँ पे बेथरी होती है सर इसलिए ऐस्ट्रेलिया की तक्रीबन सारी इंडिस्ट्री भी चाइना में है जी ऐसे ही है ऐसे ही वज़ा से क्योंकि cost of production कम है wages कम है यूटिलिटी कम है में सब्सेटिव देती है गौर्मेंट और बहुत सारी ease of doing business है safety है security है और आपको काफी सारी वहाँ फिसलिटी मिलती हैं so that's why her businessman चाहेगा कि मैं वहां पर जाके अपनी investment करूं और वहां से अपना काम स्टार्ट करूं so these are the things which are important for the sake of increasing or decreasing the investment then the other thing that we need to know that interest का और investment का एक relationship है interest and investment अब ये क्या हमने बाद कर दी हमने का जी के आप का interest और investment का एक relationship होगा here we have interest high small and here we have investment this is called MEC modern efficiency of capital जैसे जैसे interest कम होगा लोग investment की तरफ ज्यादा होते जाएंगे interest में कमी लोगों को investment की तरफ मोटिवेट करेगी और this graph is called this line is called margin efficiency of capital अब ये हमने क्या बात कही है अगर interest बढ़ जाएगा तो क्या होगा कास्ट आफ बार्विंग बढ़ जाएगी जब कास्ट आफ बार्विंग बढ़ जाएगी तो क्या करेंगे लोग investment नहीं करेंगे investment नहीं करेंगे और क्यांगे भाइजान इस project के लिए जिसके लिए हमने investment लेनी है करनी है उसके लिए जब करदा लेने जाते हैं तो करदे के ऊपर तो हमें अच्छा हासा interest देना पड़ता है तो वो जो interest हमें high interest देना पड़ता है this high interest will reduce the investment high interest will reduce the investment और जब इसका दूसरा angle भी है कि कि लोग investment करने की बजाए केंगे या saving में ही रहने दो पैसे हम invest saving के अंदर हमें 10% interest मिल रहा है investment करते हैं तो हमें तोड़ा से हमें पैसे मिलते हैं तो हम बजाए इसके के अपनी investment के दर जाए we would like to go to this saving हम वो savings में ही रखेंगे दो element हम देख रहे हैं एक cost of borrowing के ओपर investment low होगी क्योंकि कास आप बार्विंग का मुकाबला होना है margin efficiency of capital से तो जिन margin जो margin efficiency of capital जैसे यह वाले margin efficiency of capital इतने interest से नीचे हैं तो इसको तो कोई बंदा नहीं लेगा ओकेंगे यार इतनी जहां पर margin efficiency of capital interest से उपर है वहां वहां सिर्फ investment करेंगे जहां पर margin efficiency of capital interest rate से नीचे है उसको ओपर हम investment नहीं करेंगे आई समच्छ तो comparison किसका हो रहा है interest rate और margin efficiency of capital का interest rate और margin efficiency of capital का comparison कर रहे हैं और उस की बेस के ओपर हमारी investment कम या ज्यादा हो रही है जब interest rate कम होता है ज्यादा project हमारे feasible हो जाते हैं क्योंकि उनकी margin efficiency of capital interest rate से ज्यादा होती है तो हमारी investment बढ़ जाती है economy की ठीक हो गया let's go to the book और इस तो दो मिंट के अंदर इंशाला consolidate करते हैं investment and asset item our product that is purchased with the hope of generating future income autonomous investment or autonomous investment induced investment induced investment interest rate and investment interest rate or investment warm for the purpose our message we will be considering induced investment of the private profit maximizing fund the interest rate at which front can borrow is an important factor to consider a change in interest rate should affect the level of investment in the private sector of the country instead that two factors that determine MEC and interest rate rate of discount which makes the present of MEC हमने कहा सादा सादा सी बात की थी कि जनाब expected return तो यहां पर कह रहा है कि rate of interest MEC को वो define कर रहा है rate of interest मैस में हमने present value का concept पढ़ा मैस में सबको present value का concept मजूद है तो present value क्या होती है present value क्या होती है जो आपकी future year one year two year three इसमें जो values आ रही होती है उनको आप discount करते हैं और आप year zero के उपर आ जाते हैं इनको discount करते हैं और एक discount rate होता है ऐसा ही है discount rate क्या होता है यह भी percentage ही होती है जब उसको discount करते हैं present value के उपर आते हैं तो आप एक discount rate आपके पास वो एक यहां पर rate of interest उसको कह रहा है जो discount rate है margin efficiency of capital के लिए अब इसको पढ़े rate of discount which makes the present value of the prospective yield from the capital asset equal to its supply price अब यह देखें हमें दासर पर इसमें मिलने थे दासर पर इसमें मिलने थे दासर पर इसमें मिलने थे हमने supply price की for example 20 हमने जो investment की तो इन तीनों को अगर ऐसे discount rate के उपर करें जो इसको 20 के बराबर कर दे तो वो discount rate हमारा margin efficiency of capital के लाएगा तीक है फिर वोई बात का economist है हम तो हम थोड़ी सी technical कर देते हैं वरना इसको हमने सादा से expected return जो हम बात कर रहे थे वो ही है सिर्फ उसको हमने कहने के लिए अंदास हमारा फोड़ा सा अच्छा हो गया market rate of interest from household must pay funds in the present जो आज borrowing करने के लिए margin efficiency of capital और वोई interest rate ये interest rate ये investment ये MBC और MBC अगर किकी विज़े से shift होती है तो वो यहाँ पर factors फिर वही factors जोंसे investment gift that investment and MBC short run के अंदर demand for the goods, change in income, liquid assets, current rate of investment, change in sentiments, और long run के अंदर population growth, technological development, quality of capital goods और tax rates ये वो factors हैं जो के आपकी investment को बढ़ाएंगे ये ये काम करेंगे government किसांसे कर सकती है वो interest rate को control कर ले तो investment बढ़ जाएगी कोई इसके दर मुश्किल काम नहीं है इंकरिज करें लोगों को investment के लिए, stimulate करें business, encourage technological development, influence volume of consumption, government spending को increase करें तो investment बढ़ती जाएगे impact of change in interest rate हमने interest rate की चीज़ेंदी डिसक्स की, decrease in interest rate को भी हमने डिसक्रिप डिसक्स किया है this is how we conclude the investment interest rate increase or decrease को हमने यहां पर discuss किया था कि उससे क्या परक पड़ेगा ठीक है जी, let's conclude for today and let's meet tomorrow इंशाला और हमने इसी जल्बे के हाथ आगे बढ़ना है और इंशाला इसको हमने पास करना इस paper को इंशाला अच्छा जी, Allah आफेज